हेलो दोस्तो गुड मॉर्निंग दोस्तो आज इस वीडियो में मैं बात करूँगा एक बहुत पेंट के बारे में जिसका नाम है नूफोर्स तो दोस्तो इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले रिक्वेस्ट करता हूं मेरे इस चैनल मैं सेटर क्लास को सबस्रेब कीजिए व जो कि eye products बनाता है, eye drops बनाता है, काफी famous है, तो यानि company standard है, तो drug भी standard है, तो दोस्तों यहाँ पर देख सकते हो, no force इसका जो content है, clotry muscle, clotry muscle एक antifungal है, जो की एक fungal infection में मिटाने में काम कर देता है, तो दोस्तों इसका जो mouth paint नाम दिया गया है, और यहाँ पर लिखा है oral thrush treatment के यानि जो जब उजली हो जाती है, या तो बच्चों में दूद पीने के वज़े से, या तो fungal infection के वज़े से, या तो बड़े लोगों में भी, उमर वाले लोगों में भी हो जाती है, तो यह तब काफी इस्तमाल होती है, तो दोस्तों यह आपको मिल जाएगी 59 rupees 89 पैसे में वही आप compare करोगे, तो Candid Oral Paint जो की आपको 90, 100 rupees इतनी सारी मेंगी है, लेकिन यह छोटी सी pack में आ जाती है, छोटा सा ml है, और काफी अपके बज़ेट में हो जाएगा दोस्तों, तो यहां 15 ml के pack में 30 ml आ जाता है, बहुत बड़ा हो जाता है, जो की उतना use नहीं होता है दो तो यह clotry muscle 1% as directed by the physician, और आपको यह बहुत अच्छा इस्तमाल होगा, मैं open करके दिखाऊंगा, results भी कफी अच्छा है दोस्तों इसके, तो यहां पर देख सकते हो, देख दोस्तों यादरी कि इसका नाम mouth paint रखा हुआ है, क्योंकि आपको क्या करना है, यह आपके जबान पर लगा कर paint करनी होती है, तो इसी लिए उसको paint का नाम दिया गया है, mouth paint, यानि आपको जबान पर डाल कर छोड़नी नहीं होती है, जबान पर डाल कर ऐसे rotate करनी होती है, जैसे कि आपने SAP यहां पर लगाया, छोटी उंगली पर लगा कर आपको paint करनी होती है, पूरा oral cavity, दातो सब पर, तो इससे कोई side effect नहीं होगा, काफी अच्छे results होंगे, दिन में 3 बार इस्तमाल करना है, कभी 5 दिन, कभी 7 दिन, कभी 10 दिन, यह doctor ही बता पाएगा, कितने दिन आपके बच्चों में use होती है, बड़ों में भी use कर सकते हो दोस्तों, काफी अच्छे results, बहुत अच results, ओके, तो चलिए दोस्तों, thank you so much, मुझे यकीन है कि आपको यह वीडियो पसंद आया होगा, please share कीजिए, like कीजिए, और comment करके बताइए, अगर आपने कोई side effect देखा हो, या कुछ नया देखा हो, ताकि हमारे दोस्तों को मदद बहुंचे, thank you so much दोस्तों